आज मैंने दकिया, सतना, रिवा, खोसंगावाद, अनुखपुर के कलेक्टर्स और वहां के जो हमारे प्रबंधक है नागरी का पूर्शी के सभी से दूरभास पे चर्चक किया और अभी तक जो हमारे विभार द्वारा गेहूं चना मसूर का जो हमने उपार्जन किया है 115,90,938 मेट रिक्टन प्रन्तु जीलों से शिकायता रही है कि कुछ अस्थानों पर अभी तक उठाव नहीं किया गया है जिसके चलते गेहूं चना मसूर सर्सों भीगने की संभावना है हमने आज सभी कलेक्टरों को और अपने नागरी का पूर्शी विभार के प्रबंधकों को ने दिया है कि तत्काल किसानों का जो पार्जन गेहूं चना जोड और अपना मसूर का है उठाव करें और परिवाहन करके तत्काल गुजानों भीज़ें और अगर किसी तरह से ये प्रबंधक किला परवाही और ट्रांस्पोर्टरों किला परवाही से अगर हमारे उपार्जन का गेहूं चना मसूर भीगता है तो इसकी जुम्मेदारी सभी प्रवाहन कों की होगी और उनके खिलाब कारवाही भी की जाएगी इसलिए आज इनने देश जारी किये गए हैं और मैं समझता हूं कि इस पे तथकार कारवाही होगी अगर नहीं होती है तो इसकी खिलाब कारवाही करेंगे